बक्रीत को लेकर देश भर में उत्साह का महौल है जारखंड की राजधानी राची में भी सुभा से ही बक्रीत पर्व को लेकर उत्साह देखने को मिल रहा है राची में सुभा से ही लोग एक दूसरे को ईद मुबारक कहते नजराने लगे इद की नमाज के बाद शहरवासी एक दूसरे को बधाई दे रहे हैं इस मौके पर काफी संख्या में बकरे की कुर्बानी दी गई इससे पहले अकीदत मंदो ने मस्जिद में नमाज अदा कर देश, राज्य और परिवार की खुशाली की दुआएं मांगी बकरीत के तवार पर एक दूसरे के गले लगकर बधाई देने की परंपरा है इस पर्व को लेकर मुस्लिम मानेता है कि इस दिन अल्लाह ने حضرت इब्राहीम की परिख्जा लेते हुए उनसे उनकी सबसे प्यारी चीज कुर्बान करने को कहा था इब्राहीम ने अपने जवान बेटे इस्माइल को इस इस जवान बेटे को खरा करने का फैसला गिया अल्ला हजरत इबराहिम को सिर्ख पर रखना चाहते थे इस परंपरा के साथ पुरी दुनिया में एद उल अजहा का तेवार सदियों से मनाया जाता है भारत में ये तेवार बक्रीत के नाम से प्रचली थे ये कृर्बानी यादगार है حضरuju बराहि angry स्राव और आब के फर्चे फर्संद इसमाइल अल्यूड फ़लाओ की इस कि अईबराहिम quarterback को अग्मे तिया खाब के भार ने खुछ कि अपने बेटे इस्माइल को मेरे रह में गुर्मान करो इसलिए अपने बेटे इस्माइल को ख़दा के लिए कुर्बान कर दिया लेकिन आए बारक आज़ा को सिर्फ आजमाना मकसूत था इसलिए लबारु ले अवराहिम अलिए स्लाव को आजमा लिया और इसमाईल अले सलाव की जगा एक जन्नत का मेंड़ा भेजा और उसके बदले में उस जन्नत के मेंड़ा की खुर्बानी दी गई उसी की यादगार में हम लोग इद अजहा और इद अकुरुमानी मना करके हर साल इवराहिव इसमाईल आले स्लाथ वास्लाम की जुफदाकारी अजासिपारी और अल्लह के हुक्म के आगे तसलिम और रिजा का जो जजबा था उसको हम लोग याद करते हैं सुमर को बकरीत पुरिदेश भर में खूब उत्सा से मनाया जा रहा है इसको लेकर जारखंड के राची में भी लोगों में काफे उत्सा है और वो एक दूसरे को बकरीत की बधाई दे रहे हैं हुआ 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 है